So what's up guys, welcome to my YouTube channel. So आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं LAYER STYLES के बारे में। एंड बहुत से स्टूडेंट्स को इन ऑप्शंस के बारे में पता ही नहीं होता है Adobe After Effects के अंदर। सो वीडियो को शुरू करते हैं without wasting any time. So अब मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे गया और मैंने यहाँ पे सिंपली एक शेप यहाँ पे ड्रॉ करी कुछ इस टाइप से, ठीक है। और ये वीडियो काफ़ी सिंपल होने वाली है, मैं इसमें ऐसा कुछ कॉम्प्लिकेटेड आपको नहीं बताने वाला हूँ। अब देखो मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे इस लेयर के ऊपर गया और मैंने यहाँ पे इस लेयर के ऊपर राइट क्लिक किया and then layer style. So अभी आपको यहाँ पे मल्टीपल you know options मिलते हैं। सो हम लोग यहाँ पे इन सारे ऑप्शंस को देखने वाले हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे क्लिक करो DROP SHADOW के ऊपर। सो इससे क्या होता है, वी कैन सी यहाँ पे हम लोग एक DROP SHADOW ऐड कर सकते हैं। एंड आप जैसे ही यहाँ पे जाओगे इसके अंदर आपको ये ऑप्शंस मिल जाते हैं LAYER STYLES के अंदर, ठीक है, DROP SHADOW. और आप लोग यहाँ पे इसकी जितनी भी ओपेसिटी है, इसका जो भी you know angle है, आप लोग यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। Got it. अब एक बात और ध्यान रखो, सो ये सारे ऑप्शंस हमें फोटोशॉप के अंदर भी मिलते हैं। सो अगर मैं यहाँ पे करता हूँ double click and then drop shadow, so we can see all the options, ठीक है। सो वापस गया मैं after effects के अंदर। सो यहाँ पे DROP SHADOW कुछ इस टाइप से काम करता है। आप लोग यहाँ पे इसका you know size, इसका डिस्टेंस, इसका एंगल, इसकी ओपेसिटी आप लोग कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। सो मैं यहाँ पे डिलीट कर रहा हूँ, अगेन यहाँ पे कर रहा हूँ मैं right click, layer and then inner shadow. जैसे यहाँ पे होती है DROP SHADOW, वैसे ही हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं INNER SHADOW. सो इसे हम लोग यहाँ पे you know कुछ इस टाइप से अगेन चेंज कर सकते हैं। ये शेप के आपको अंदर की साइड आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, कुछ इस टाइप से। Got it. इन सारे इफेक्ट का आप लोग यूज़ कर सकते हैं motion graphics के अंदर एक डेप्थ क्रिएट करने के लिए। Got it. सो मैं इसे भी यहाँ पे कर रहा हूँ delete and then right click, layer style and then outer glow. So outer glow क्या करता है, मैं वापस से यहाँ पे गया और मैं अभी यहाँ पे से कर रहा हूँ close. So we can see यहाँ पे एक हल्का आपको आउटर ग्लो यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। आप लोग यहाँ पे इसका साइज कुछ इस टाइप से इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग। Got it. इसे भी करते हैं delete, right click, layer style and then inner glow. जैसे ये आउटर ग्लो था वैसे काम करता है inner glow and then bevel and emboss. So bevel क्या करता है, एक डेप्थ आपको देता है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे गया and then we can see आपको यहाँ पे you know इसके साइड में एक बम्प टाइप का देखने को मिलेगा कुछ इस टाइप से। सो आपको यहाँ पे ऐसा फील होगा कि जो ये सरफेस है ना ये थ्री डी में है, ठीक है। सो कुछ इस टाइप से आप लोग यहाँ पे इसका भी you know use कर सकते हैं इस BEVEL AND EMBOSS का। बाकी इसकी अंदर की प्रॉपर्टीज़ को मैं इतना एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ and it just like basic options जो कि आपको पता होना चाहिए। मैं इसे कर रहा हूँ डिलीट, राइट क्लिक करेंगे, layer style and then satin.
SATIN भी यहाँ पे कुछ बेवल की तरह ही काम करता है, बट वी कैन सी यहाँ पे ये सेंटर से काम कर रहा है। हम लोग यहाँ पे इसका सेंटर का यहाँ पे जो कलर है we can change this colour and again all options are like same. Got it. Delete कर रहा हूँ, right click, layer style and then colour overlay. इससे क्या होता है, आप लोग यहाँ पे कोई भी एक अदर यहाँ पे कलर को अप्लाई कर सकते हैं एंड then change कर सकते हैं। इसकी जगह आप लोग यूज़ कर सकते हैं फिल, इफेक्ट एंड कंट्रोल में जाएंगे। सो यहाँ पे आपको मिल जाएगा इफेक्ट एंड कंट्रोल और आप यहाँ पे जस्ट टाइप कर सकते हैं फिल। सो आपको सेम ऑप्शंस यहाँ पर भी मिलते हैं। सो मैं यहाँ पे इसको कर रहा हूँ delete and then right click, layer style and then gradient overlay. इससे क्या होगा, वी कैन यूज़ ग्रेडियंट और यहाँ पे क्लिक करो और जो भी आपको यहाँ पे you know colour रखना है सिंपली चेंज करो, ठीक है। एंड then rotation change करो, ओपेसिटी चेंज करो एंड मैनी मोर। डिलीट करते हैं and right click, layer style and then stroke. Stroke से वी कैन सी यहाँ पे एक STROKE आपको देखने को मिल जाएगा और आप यहाँ पे इसका कोई भी कलर चेंज कर सकते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। सो ऐसे ही आप लोग इन सारे ऑप्शंस को यूज़ कर सकते हैं अपने मोशन ग्राफिक सीन के अंदर। सो इस वीडियो के अंदर ये जस्ट एक इंट्रोडक्शन पार्ट था, सो that आपको पता रहे कि ये ऑप्शंस भी होते हैं एंड आने वाली वीडियोस के अंदर इन फ्यूचर के अंदर हम लोग और भी डिस्कस करेंगे इन सारे ऑप्शंस के बारे में और कुछ क्रिएटिव क्रिएट करेंगे। सो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। I hope करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो सो आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारा यूट्यूब चैनल, आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम एंड फेसबुक के ऊपर। हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। सो तब तक के लिए guys take care, bye bye, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।